जाको राके साईयां मार सके ना कोल नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपके साथ वैशाली और आपके साथ मैं हूँ गौरप सिंग आप देख रहे हैं इंडेन्यूस का डिजिटल प्लेटफॉर्म इंडिया न्यूस एंटर्टेन्मेंट और इस वक के बड़ी खबर आ रहे हैं इंटर्टेन्मेंट इंडस्ट्री से जहां गरीबों के मसीहा कहे जाने वाले आक्टर सुनु सिल्ग ने एक बार फिर से इंसानियत की मिसाल पेश की है जी हाँ ये वाकिया कहीं और का नहीं है बलकि पंजाब का है जहां एक बार फिर सुनु सुन ने साबित कर दिया कि वो एक सच्चे देश वक्त है और साथ ही साथ उनके अंदर देश वक्ती के और इंसानियत की जो भावनाए हैं वो कूट-कूट के भरी हुई है जहां बेते रात मोंगा और भतिंगा रोड पारेक ऐसा कार अक्सिडेंट हुआ जिसमें एक यूवक गाड़ी के अंदर फस कया उस दोरान उनके किसमत अच्छी थी कि सोनु सुर बहां से घुजर रहे थे उन्होंने जैसे ही कार में फसे हुए यूवकों को देखा उपने गाड़ी रोकी यूवकों की जान बचाई और उन्हें समय पर अस्पताल मिरे जाया कि यहां तक कि सबसे गजब मुझे वो चीज लगती है जब एक फ्लाइट पर सोनुसूद की फोटो थी तो ऐसे हम लगाता कई साल से देख रहे हैं कि सोनुसूद बीच बीच में इंसानियत के ऐसी तमाम मिसाल पेश करते हैं कि वो गरीबों के मस्या बन जाते हैं जी बिलकुल और ये जो वीडियो है वो इंटरेट पर अब तेजी से बारल हो रहा है जिसमें ये दिखाया गया है कि रात के गोपंधिरे में किस तरह से जब कोई भी मदद के लिए उन युखों की नहीं रुक रहा था तब कैसे सोनो सूध में इंसानियत की न सिर्फ मिसाल पेश की और साथी साथ उन दो युखों की जान भी बचाए और बिल्कुल ऐसा काम कोई फरिष्टा ही कर सकता है और फरिष्टा बन कर आए इन दोनों युवाओं की जिंदगी में सोनो सूध क्योंकि अगर सोनो सूध महां से नहीं जा रहे होते तो नहीं कहा जा सकता कि कोई उनके लिए रुपता इस्पैशली उन्हें गाड़ी से निकालने मदद करता फिर अपनी गाड़ी में उन्हें बिठाता और फिर हॉस्पिटल लेके जाता यह लोग आजकल मान सकता है कि ल अभी नेताओं को नेताओं को फॉलू करते हैं तो यह फांस के रिवे काफी पॉजिटिव मैसेज है कि आप जब भी कभी किसी को परिशानी में या मुश्किल के वक्त में देखें तो आप वहार रुकें और उसकी मदद जरू करें बिल्कु दोस्तों इसी हिदायत के साथ थम्भी आप से लेते हैं विदालेगी चटपटी और मसालेतार खबरों का सलसरा लगातार चलता रहेगा इंडिया न्यूस एंटरेंटमेंट पे इसलिए आपको यह वीडियो चलगा तो इसे लाइक करें शेयर करें और ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए हमारा चैनल इंडि एन्यूस एंटरेंटमेंट